नमस्कार दोस्तों और मैं हूँ S.P. S.E.N.G का छोटा भाई तो दोस्तों हम आपको एक नई वीडियो ओल लेके आये है तो दोस्तों हम आपको बताने जावाले है कि बाथ रूम में वाल क्लैडिंग कैसे लगाई जाती है इटालियन में तो दोस्तों हमारा इस पत्थर का न तो दोस्तों हम आपको बताएंगे कि वाल क्लाइडिंग कैसे लगाई जाती है तो दोस्तों आईए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले यह हमारी बात्रूम है और हमने इसमें तीन इंची वाली पट्टी लगी हुई है हमारी तो दोस्तों इसमें हमने तीन इंची वाली पट्टी लाल लगा लिये और इसका हमने सलॉप भी काट लिया गया है पट्टियों में भी तो दोस्तों आप देख सकते हो कि हमने इन सारी पट्टियों को पक्का कर लिया है और हमने इसका सलॉप भी कर दिया है दोस्तो अब इसको उपर क्लाइडिंग खड़ी करते हैं तो आईए तो दोस्तो आप देख सकते हो कि हम पहला पत्थर लगाने के लिए जा रहे हैं और हमारा पत्थर हम इसको ओलंबे में करेंगे ताकि हमारा पत्थर ताकि हमारी क्लाइडिंग बॉल पूरी सीधी जाए एकदम तो दोस्तो अब हम पत्थर को पक्का कर देंगे और फिर बगल वाला पत्थर लगाना स्टार्ट करेंगे तो दोस्तो इस पत्थर को हम पक्का कर देते हैं फिर बगल वाले पत्थर को भी हम लाके इसी तरह खड़ा कर देते हैं और फिर उसको हम ओलंबे में जॉइंट वॉइंट देखके पूरा ओलंबे में खड़ा करते हैं और इसी तरह से इसको भी हम प्योपी की सायता से डाट देते हैं तो दोस्तों आप वीडियो पर बने रहें अब इसकी प्योपी से बहुत मचबूती पकड़ रहती है तो दोस्तों हमने इसी तरह से वो भी पत्थर लगा दिया गाया और बात करते हैं इसके अगले पत्थर की तो आईए हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं कि इसके अगले पत्थर को भी हम रख देंगे फिर बात करते हैं दोस्तो इसमें बगल में design वाली पट्टी है हमारी आप देख सकते हो हम पट्टी लगाने जा रहे हैं कि किस परकार से इसमें बगल वाली पट्टी है तो हम इसको TNEX की साहथा से color match करके पट्टी लगा रहे हैं तो दोस्तो हम बतायेंगे की हमारी पट्टी कौन से पत्थर क तो रहते हुए कि है कि दूस्त हमारे पट्टी और इसमें इसमें किसाइद करते हैं परफेक्ट दोस्तों आप देखी रहे हो बीड़ी पर बने रहे बीड़ी पर कटना करें तो दोस्तों आप यह देख सकते हो कि हमने यह पट्टी वाला डेजाइन इसमें लगा दिया है ब्रेली शियन गॉल्ड नाम से जाना जाता है तो दोस्तों हमने नीचे वाली क्लैडिंग पूरी बात्रूम में एक बार घुमा दी गई है तो दोस्तों अब बात करते हैं उपर वाली क्लैडिंग की तो आईए हम सबसे पहले उपर वाला पत्थर रखते हैं इसको हमने प्योपी साथा से रख दिया गया है और फिर इसके बगलवाला पथर भी हम इसी प्रकार से वुलम्बे में परफेक्ट करते हैं और में करने के भाद करक्ने के वाद इसको हम इसका कणर मेंच करें जो हमारा जौइंट आता है उसको हम color से बरेंगे ताकि हमारा joint दिखे ना finishing आ जाए तो दोस्तों अब बात करते हमारे बगल वाले पत्थर की तो दोस्तों हमने बगल वाले पत्थर में joint दे रहे हैं क्योंकि हमारा joint थोड़ा सा इसमें गड़वड था तो हम इसमें joint निकाल रहे हैं पर्फेक्ट एक दम से बैठ जाए फिट तो दोस्तों आप देख सकते हो कि हमारी यह बातरूम बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है तो दोस्तों आप अगर हमयरे चैनल पर नये हैं है तो तो दोस्तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों सहेटां करें कमेंट करें लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे और दोस्तों के साथ सेर करें तो दोस्तों हम इसमें प्योपी की लगाएंगे योपी की साहता से इसमें माल डालना शु सके और पत्थर को कि भिनेशिंग की जा सके तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में जरूर बताना यार और हम आपको ऐसी वीडियो नई नई वीडियो लाते रहेंगे तो दोस्तों है आज के लिए अल्दा वैस्ट